हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं twinsmyworld और मैं हूं Harshita आपके सामने। आज आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि मैं आज किस टॉपिक के ऊपर बात करूंगी। तो मैं बात करने वाली हूं कि pregnancy में क्या अंडा safe है और आप इसको किस तरीके से खा रहे हैं, इसके ऊपर आज किस बात की चर्चा होगी। तो आपको पहले मैं बता दूं कि जो अंडा होता है पूरी pregnancy ये बहुत ही safe होता है, इसको खाना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत सारी प्रोटीन होती है और प्रोटीन हमारे लिए, एक मदर के लिए और आने वाले बच्चे के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। प्रोटीन के और भी कई सारे स्रोत हैं, जैसे दूध हुआ और उससे भी डेयरी प्रोडक्ट्स जितने भी चीज़ें हैं जैसे दूध, दही, पनीर, सोया और अंडे वगैरह का इस्तेमाल करना बहुत ही safe है क्योंकि आने वाले बच्चे को भी काफ़ी प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। तो अंडा खाना एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन इसको खा किस तरीके से रहे हैं ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चनेबल मार्क है। देखिए, अंडे को अच्छी तरह से पका कर खाना चाहिए क्योंकि गर्भावस्था के दौरान आपको हाफ बॉइल्ड या पोच वगैरह जो डिशेस में बनती हैं वो आपको बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि अगर अंडा कच्चा रहता है तो उसमें बैक्टीरिया पनपने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं, जो बैक्टीरिया आपके आने वाले बच्चे के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो अगर आप अंडा का सेवन कर रही हैं तो उसको बहुत अच्छी तरह से पका कर खाएं ताकि उसकी सारी बैक्टीरियाज खत्म हो जाए और वो प्रोटीन भी आपको अच्छा दे ताकि आपके आपके और आपके बच्चे के लिए ये काफ़ी हेल्पफुल हो। तो इसी तरह से और भी काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहें और देखते रहें twins my world. Thanks for watching.